Hello guys, welcome YouTube channel. आज की इस video में हम बात करने वाले हैं लोहारू जंक्शन से पिलानी नई रेलवे लाइन बिछाने की बात चल रही है। वो रेलवे लाइन कहाँ से, कौन से गांव से होकर बिछेगी, तो ये सारी बातें हम इस video में करने वाले हैं। देखिए यहाँ पर सालासर से khatushyam जी और जो sujangarh है वो सारी बातें करेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पर इस video के अंदर मैं आपको लोहारू जंक्शन से पिलानी के बीच कौन-कौन से गांवों से मतलब रेलवे लाइन बिछाई जा सकती है। तो यहाँ पर मैं आपको लोहारू जंक्शन से पिलानी जंक्शन के बीच किस प्रकार से बिछ सकती है रेलवे लाइन और कौन-कौन से रेलवे स्टेशन बन सकते हैं, वो सारी बातें आपको एक मैप के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो देखिए इस मैप में देखिए, तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार से ये मैप बना रखा है मैंने, ठीक है। पिलानी जंग, पिलानी से और लोहारू जंक्शन के बीच, पिलानी से लोहारू जंक्शन के बीच कौन-कौन से रेलवे स्टेशन बन सकते हैं, कितनी दूरी पर। तो देखिए यहाँ पर देखिए लोहारू जंक्शन है, ठीक है। लोहारू जंक्शन से इस साइड ये sadulpur जंक्शन वाली रेलवे लाइन है और इस साइड ये रेवाड़ी जंक्शन वाली रेलवे लाइन है और यहाँ पर सीकर जंक्शन वाली रेलवे लाइन है जो जयपुर की तरफ जाती है, ठीक है। तो ये तीनों लाइनें यहाँ पर लोहारू से, ठीक है, इस प्रकार से जाती हैं। तो ये जंक्शन है लोहारू जंक्शन। अगर नई रेलवे लाइन बिछेगी लोहारू जंक्शन से पिलानी के बीच, तो यहाँ पर देखिए पिलानी से और लोहारू जंक्शन के बीच मोरवा, डुलानिया, पीपली, इस प्रकार से ये बड़े बड़े गांव आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पिलानी से मोरवा के बीच ये रेलवे स्टेशन बन सकता है, क्योंकि पिलानी से मोरवा के बीच ये सात किलोमीटर की दूरी पर है। उसके बाद यहाँ पर डुलानिया, तो डुलानिया तो बने ही गा, ठीक है। डुलानिया से रेलवे लाइन जाएगी तो ये डुलानिया तो रेलवे स्टेशन पक्का बनेगा, ठीक है। पिलानी से मोरवा सात किलोमीटर है, पिलानी से डुलानिया ग्यारह किलोमीटर है। तो यहाँ पर ये डुलानिया रेलवे स्टेशन बनेगा। उसके बाद पीपली जो कि पिलानी से सोलह किलोमीटर है, ठीक है। उसके बाद पीपली से लोहारू, लोहारू यहाँ पर ये आठ किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है, लोहारू जंक्शन पीपली से, ठीक है। तो ये मैंने एक अंदाजे से आपको यहाँ पर बताया है। कई कमेंट में बोल रहे थे कि पिलानी से सूरजगढ़ ही सीधी रेलवे लाइन बिछा दी जाए, तो यहाँ पर देख सकते हैं डायरेक्ट लोहारू से बिछाएंगे तो मतलब थोड़ा सा टाइम कम लगेगा, डायरेक्ट दिल्ली का रूट हो जाएगा, लोहारू जंक्शन से पिलानी के बीच नई रेलवे लाइन बिछाई जाएगी और इस प्रकार से ये स्टेशन हो सकते हैं मोरवा, डुलानिया, पीपली, ठीक है।
प्रकार से।
तो ये तीन नए रेलवे स्टेशन बन सकते हैं। और ये देखिए video एक अंदाजे से बनाई गई है, क्योंकि यहाँ पर पिलानी और डुलानिया से होते हुए तो रेलवे लाइन जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये पीपली और मोरवा रेलवे स्टेशन हो सकते हैं, क्योंकि पिलानी से सात किलोमीटर है और डुलानिया है ग्यारह किलोमीटर, सोलह किलोमीटर ये पीपली है, ठीक है। लोहारू से ये आठ किलोमीटर है। तो इस प्रकार से ये रेलवे लाइन हो सकती है। तो video कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.